A pure inductor of twenty twenty five milli henry is connected to a source of two twenty volt. एक प्योर इंडक्टर, प्योर इंडक्टर में जिसमें रेजिस्टेंस जीरो है, उसे कनेक्ट किया गया, वो उसका इंडक्टेंस 25 मिली हेनरी है और उसे 220 वोल्ट से कनेक्ट किया गया। 220 वोल्ट यहाँ पे आरएमएस वोल्टेज को बता रहा है। जो भी आज के बाद मतलब वोल्टेज दिखाएगा कि इससे कनेक्ट किया गया, वो आरएमएस वोल्टेज ही होता है, क्योंकि हम लोग जो भी यूज करते हैं, जो मेजर करते हैं, वो आरएमएस वोल्टेज ही मेजर करते हैं। तो आगे पूछ रहा है find the inductive reactance. Inductive reactance पूछ रहा है, मतलब रेजिस्टेंस टू इंडक्टर। और आरएमएस करंट, सर्किट में आरएमएस करंट क्या है, यदि source frequency of the source is fifty hertz, अगर ए, मतलब सोर्स जो वोल्टेज टू ट्वेंटी वोल्टेज जिसका आरएमएस, तो फ्रीक्वेंसी और जो सोर्स है उसका फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ज है, मतलब एक सेकेंड में पचास बार वो ऑसिलेट कर लेता है। आ, मतलब वो, वो जो, जो भी वोल्टेज है सोर्स हाई टू एम्पलीट्यूड जो अपना चेंज करता है, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस, ये एक सेकेंड में पचास बार कर लेता है ऑसिलेशन, मतलब एक कंप्लीट साइकिल पचास बार ले लेता है, कर लेता है एक कंप्लीट साइकिल एक सेकेंड में। अब यहाँ पे आगे बनाते हैं कि इंडक्टेंस दिया हुआ है, मतलब एल दिया हुआ है पच्चीस मिली, पच्चीस मिली मिली है तो ten to the power minus three henry inductance दिया हुआ है, उसे R M S voltage V R M S, R M S voltage है टू ट्वेंटी वोल्ट और इसे कनेक्ट किया गया, इसका इंडक्टिव रिएक्टेंस मतलब एक्सएल चाहिए और I R M S चाहिए। यदि सर्किट का फ्रीक्वेंसी और सोर्स का फ्रीक्वेंसी है फिफ्टी हर्ज, तो हमें एक्सएल से स्टार्ट करते हैं। एक्सएल कितना था याद है, ओमेगा एल है ना, और ओमेगा, ओमेगा क्या two pi by T L, और वन बाई टी को एफ लिख सकते हैं, और यहाँ से हमारा टू पाई एफ कितना है फिफ्टी हर्ज, और इंडक्टेंस कितना है twenty five into ten to the power minus three. इस तरीके से आप बनाओगे तो ये टू इंटू पाई का value three point one four fifty two, तो इस तरीके से आपका आ, ये आ जाएगा इंडक्टिव रिएक्टेंस और वो ओम में डिनोटेड होगा 7.85। अब आते हैं R M S current. R M S current क्या होगा, I R M S is equal to V R M S by resistance. तो यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम एक्सेल कर रहा है तो एक्सेल लिख देते हैं। वी आर एम एस मालूम है 220 और एक्सेल अभी निकाले हैं कितना 7.85, तो वो रख के डिवाइड करोगे तो 28 एम्पियर आ जाएगा। तो हम बस मैक्सिमम तक बढ़ रहा है वहीं तक का यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं, सोच रहे हैं। फ्लक्स लाइंस आर सेटअप, तो करंट बढ़ रहा है तो उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज हो रहा है, मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, बढ़ रहा है। The core gets magnetise, तो इसके अंदर जो कोर है वो मैग्नेटाइज हो जाएगा, ठीक है, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड आ जाएंगे। With the polarity shown voltage and current are both positive, तो with the polarity shown voltage and current both are positive, are both positive. Voltage यहाँ पे पॉजिटिव है, ठीक है, और करंट पॉजिटिव है। ये इस, इस तरीके के पोलैरिटी को अगर हम पॉजिटिव कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे वोल्टेज पॉजिटिव हो गया, इधर पॉजिटिव, और करंट भी पॉजिटिव है। So their product P is positive, तो यहाँ प्रोडक्ट पॉजिटिव हो गया। तो वोल्टेज और, अ, करंट का प्रोडक्ट, अ, पावर होता है, तो पावर यहाँ पे पॉजिटिव आया, तो इसलिए एनर्जी is observe, तो यहाँ पे एनर्जी ऑब्जर्व किया गया फ्रॉम the source. अब अगला में देखते हैं, the current in the coil is still positive but is decreasing. अब ये मैक्सिमम वैल्यू के बाद क्या होता है, धीरे धीरे कमने लगता है, जैसे कि 5 वोल्टेज मैक्सिमम है तो 5 4 3 2 1 इस तरीके से कमने लगता है, करंट भी इसी तरीके से। The core gets demagnetise and the net flux becomes zero at the end of a half cycle. तो यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स कमने लग रहा है, कम लग रहा है, तो कोर जो है वो डीमैग्नेटाइज होने लगेगा और अंत में, अ, नेट फ्लक्स जीरो हो जाएगा। हाफ साइकिल, ये जो हाफ साइकिल था उसके बाद ये दूसरा हाफ साइकिल जिसमें हाई टू लो जीरो तक जाता है, तो हाफ साइकिल के अंत में ये डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, फ्लक्स जीरो हो जाएगा। The voltage V is negative, voltage यहाँ पे निगेटिव है। अब कैसे, क्योंकि देखिए वोल्टेज क्या होता है, इसमें, इसमें वोल्टेज पॉजिटिव था, क्यों था, जैसे देखिए ई एम एफ बराबर जो वोल्टेज यूज होता है इंडक्टर में वो क्या होता है, L D I by D T, है ना, चेंज इन करंट। तो चेंज इन करंट धीरे धीरे बढ़ रहा है, पाँच, पाँच से छः, छः से सात, तो उसका चेंज पॉजिटिव आएगा, तो ई एम एफ पॉजिटिव, तो इसलिए इसमें ई एम एफ या वोल्टेज पॉजिटिव था। और इसमें करंट कम रहा है पाँच से चार, तो अगर इसे फाइनल माइनस इनिशियल करोगे, चार में से पाँच गया तो माइनस आएगा करंट, तो यहाँ पे वोल्टेज भी करंट, वोल्टेज भी माइनस हो गया, इसलिए यहाँ पे बोल रहा है वोल्टेज भी is negative.
यहाँ पे इस तरीके से voltage V is negative since di by dt is negative, the product the product of voltage and current is negative. तो वोल्टेज निगेटिव है, करंट तो पाँच से चार पॉजिटिव ही है, तो घट रहा है बट पॉजिटिव ही है। तो यहाँ पे एनर्जी निगेटिव हो गया, पावर निगेटिव हो गया and energy is being return to the source. तो यहाँ पे जो एनर्जी पावर पॉजिटिव हुआ था वही यहाँ पे पावर निगेटिव हो गया। तो यहाँ पे एनर्जी ऑब्जर्व किया गया तो यहाँ वापस रिटर्न कर दिया गया, तो यहाँ पे टोटल पावर ज़ीरो हो गया। एंड ये ग्राफ इस तरीके से दिया गया है, एक और हम पढ़ लेते हैं उसके बाद। तो हाफ साइकिल का ऊपर हम देख लिए, अब नीचे वाला निगेटिव में जो हाफ साइकिल होता है उसका देखते हैं। करंट I becomes negative, घट के जीरो हुआ, जीरो के बाद माइनस में जाने लगा, तो current becomes negative, it enters at B. अब करंट निगेटिव हो गया तो बी से इंटर करेगा और ए से निकलेगा, है ना, पोलैरिटी चेंज हो गया। And comes out away out of A. Since the direction of current has change, current का डायरेक्शन चेंज हुआ है, तो polarity of the magnet changes, तो मैग्नेट का पोलैरिटी भी चेंज होगा। जो पहले जो पहले यहाँ नॉर्थ साउथ था अब साउथ नॉर्थ हो गया, तो वोल्टेज भी निगेटिव हो गया। The current and voltage are both negative, so their product P is positive और एनर्जी is observe. तो यहाँ प्रोडक्ट पॉजिटिव हुआ, यहाँ पे एनर्जी ऑब्जर्व हुआ, क्योंकि पावर वर्क अपॉन टाइम, तो पावर पॉजिटिव तो वर्क भी पॉजिटिव, एनर्जी भी पॉजिटिव, तो यहाँ एनर्जी ऑब्जर्व किया गया इंडक्टर के द्वारा। Current I decreases and reaches its zero value at four when core is demagnetise and flux zero. यहाँ पे करंट अब मैक्स निगेटिव में मैक्सिमम वैल्यू हुआ, फिर उसके बाद कमने लगा, तो जैसे कि माइनस पाँच तक मैक्सिमम था, फिर माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, इस तरीके से करंट कमने लगा और ये जीरो तक कमा। The voltage is positive, यहाँ पे वोल्टेज पॉजिटिव है, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ वोल्टेज, यहाँ पे वोल्टेज का देखिए क्या है, माइनस पाँच फिर माइनस चार, इन दोनों का डी आई डी आई निकालोगे तो माइनस चार माइनस माइनस पाँच, चेंज इन करंट, तो क्या हो जाएगा प्लस पाँच, ये पॉजिटिव हो जाएगा, है ना। तो इसी तरीके से इसलिए वोल्टेज यहाँ पॉजिटिव है, करंट निगेटिव में कमेगा तो पॉजिटिव होगा। निगेटिव में एक्चुअली में बढ़ रहा है, माइनस पाँच से माइनस चार तो बढ़ रहा है, तो इसलिए करें उसका चेंज बढ़ा, पॉजिटिव हुआ। Voltage V is voltage is positive and but current is negative, so power is negative, so energy is observed during the one by four cycle two three two three में जो एनर्जी ऑब्जर्व किया गया था उसको रिटर्न किया गया सोर्स से। तो इस तरीके से पावर टोटल जीरो हो जाता है।